नमस्कार साथियों, हमारे YouTube channel facto pawan पर आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे rammandir बनने की आज तक की पूरी कहानी, आखिर ayodhya में क्यों हो रही है अजीब घटनाएं, आखिर क्या सच्चाई है इन घटनाओं की। तो दोस्तों, बिना देरी किए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे YouTube channel पर नए हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और बेल आइकन को ऑल पर सेट करना ना भूले। इस कहानी की शुरुआत होती है 1528 से। समय तक देश में मुगल साम्राज्य की नींव पड़ गई थी। इतिहासकारों की माने तो सेनापति मीर बाकी ने बाबर के आदेश के बाद ayodhya में rammandir को तुड़वा दिया। इसके बाद वहां एक मस्जिद बनाई। मस्जिद का नाम रखा बाबरी मस्जिद। मस्जिद बनाई गई या नहीं, इसका कोई ऐतिहासिक प्रमाण नहीं है। तुलसीदास ने 1576 में रामचरितमानस का अवधी में अनुवाद किया। इस किताब में भी बाबरी मस्जिद का उल्लेख नहीं मिलता। कहानी आगे बढ़ती है और साल आता है 1838। इस साल पहली बार ayodhya में सर्वे किया गया। सर्वे करने वाला अधिकारी ब्रिटिश था, जिसका नाम था मॉन्टगोमेरी मार्टिन। मार्टिन ने सर्वे के बाद बताया कि मस्जिद में जो पिलर मिले हैं वो हिंदू मंदिर से लिए गए हैं। सर्वे के बाद ayodhya में पहली बार बवाल होता है। हिंदू कहते हैं कि जिस स्थान पर बाबरी मस्जिद है वहां पहले भगवान राम का मंदिर हुआ करता था, जिसे बाबर ने तुड़वा दिया और उस पर मस्जिद का निर्माण करवाया, और पहली बार ayodhya में दंगा होता है। हनुमानगढ़ी के महंत ने मस्जिद के आंगन के पूर्वी हिस्से में एक चबूतरा बनाया। इसी चबूतरे को राम चबूतरा कहा गया। इसी स्थान को राम जन्मभूमि भी कहा गया। इस जगह उन्होंने मंदिर बनाने को लेकर कोर्ट से मांग की। इस याचिका में चबूतरे वाले स्थान को ही राम जन्मभूमि बताया गया था। ये अर्जी साल 1886 में खारिज कर दी जाती है। साल 1947 में देश आजाद हुआ। बंटवारे का जख्म ताजा था। हिंदू और मुसलमानों के बीच नफरत इस समय पक्के तौर पर थी। आजादी के बाद rammandir की मांग जोर पकड़ती है। दिसंबर 1939 में ayodhya में 9 दिनों के रामचरितमानस पाठ का आयोजन किया जाता है। अब साल आ गया 1980 का। भाजपा जनसंघ से अलग हो गई थी। भाजपा ने खुलकर हिंदू संगठनों और rammandir का समर्थन किया। हिंदू संगठन एक्टिव हो जाते हैं। मांग उठती है कि बाबरी मस्जिद के स्थान पर rammandir का निर्माण किया जाए। 9 नवंबर को विहिप ने विवादित स्थल के पास rammandir की नींव रख दी और मंदिर निर्माण के लिए अभियान तेज कर दिया। कहते हैं कि यह पहली बार था जब सरकार को आभास हुआ कि बाबरी मस्जिद गिराई जा सकती है। 6 दिसंबर 1992 को ayodhya में लगभग 2 लाख कारसेवक पहुंच चुके थे।
ये कार सेवक मस्जिद की तरफ बढ़ते हैं। भीड़ ने मस्जिद को गिरा दिया। वहां रामलला के लिए एक छोटे मंदिर को तैयार किया जाता है। रामलला उसमें विराजमान होते हैं। 5 फरवरी 2020 को राम जन्मभूमि ट्रस्ट को मंजूरी मिली। 5 अगस्त 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ayodhya पहुंचते हैं। राम जन्मभूमि का पूजन और शिलान्यास करते हैं। अंत में 22 जनवरी 2024 को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद इस कार्यक्रम में मौजूद रहेंगे। तो ये थी ayodhya के rammandir की छोटी सी कहानी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और कमेंट में जय श्री राम जरूर लिखना। धन्यवाद।